हेलो दोस्तों, हम लोग gram panchyat Adhikari में उसके टॉप टेन क्वेश्चन की सीरीज़ को कर रहे हैं तो आज उसका पार्ट ट्वेंटी है, ओके। हम लोगों ने नाइनटीन पार्ट्स कवर कर लिए हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उसमें रखे हैं जो वीपीओ के एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे। पंचायती राज से रिलेटेड जितना भी टॉपिक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, किसान कॉल सेंटर की शुरुआत कब की गई थी? तो किसान कॉल सेंटर की शुरुआत जो है वो 2004 में होती है। 21 जनवरी 2004 को किसान कॉल सेंटर की शुरुआत की जाती है। कृषि मंत्रालय ने कृषि में आईसीटी की क्षमता का इस्तेमाल करने के लिए, मतलब कम्युनिकेशन जो टेक्नोलॉजी है उसका क्षमता का इस्तेमाल करने के लिए योजना शुरू की थी। इस योजना के तहत देश भर में किसानों के सवालों का जवाब देने के लिए कॉल सेंटर खोले गए। इन कॉल सेंटरों के जरिए किसानों को कृषि और उससे जुड़े जितने भी मतलब सवाल है उनका जवाब मिलता था। किसान कॉल सेंटर के लिए देश भर में एक समान टोल फ्री नंबर जो है one eight zero zero one eight zero one five five one है। ओके, तो कितने डिजिट का है? Four four eight eleven digit का है। ओके, ये नंबर सभी दूरसंचार नेटवर्क के मोबाइल और लैंडलाइन पर उपलब्ध है। तो आपको क्या पूछा गया था कि शुरुआत कब हुई थी किसान कॉल सेंटर की? तो इक्कीस जनवरी 2004 को हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम के तहत केंद्र और राज्य सरकार के मध्य कितना अनुपात में वित्तीय सहायता मिलती है? तो देखिए ये हाँ, राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम के बारे में हम लोग डिटेल से पढ़ लिया था, तो बस इस क्वेश्चन का ही आंसर हम लोग देखते हैं क्या है। नब्बे और दस का अनुपात, केंद्र और राज्य सरकारों के मध्य अनुपात कितना है वित्तीय सहायता के लिए? नब्बे और दस का है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, उत्तर प्रदेश के किस जिले की ग्राम पंचायत पटवाई में भारत के पहले अमृत सरोवर का उद्घाटन किया गया? तो मई 2022 में उत्तर प्रदेश का जो रामपुर जिला है उसकी ग्राम पंचायत पटवाई में भारत के पहले अमृत सरोवर का शुभारंभ किया गया। इस जिले के 75 तालाबों का चयन अमृत सरोवर के रूप में विकसित करने हेतु किया गया है। तो मई 2022 उत्तर प्रदेश के रामपुर जिला ग्राम पंचायत पटवाई। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। 194 नंबर का पंचायत के अंतर्गत गाँव को आत्मनिर्भर तथा संपन्न बनाने के उद्देश्य से ग्राम पंचायत क्षेत्र में कृषि उत्पादन तथा कल्याण उप समितियों का गठन किस वर्ष, यहाँ पे समितियाँ नहीं समितियाँ हैं, गलत टाइप हो गया है, का गठन किस वर्ष किया गया था? तो 1960 से इकसठ में किया गया था। पंचायत के अंतर्गत गाँव को आत्मनिर्भर तथा संपन्न बनाने के उद्देश्य से ग्राम पंचायत क्षेत्र में कृषि उत्पादन तथा कल्याण समितियों का गठन 1960-61 में किया जाता है। उत्तर प्रदेश में जो तृतीय आम चुनाव हुए थे वो भी कब हुए थे? 1961 में हुए थे। 10 फरवरी 1961 से 7 फरवरी उन्नीस सौ बासठ के मध्य हुए थे। तृतीय आम चुनाव कब हुए थे? उन्नीस सौ इकसठ में। तो 10 फरवरी उन्नीस सौ इकसठ से 7 फरवरी उन्नीस सौ बासठ के मध्य हुए थे। देखिए जो यूपी में पंचायतों के विकास का जो चरण माना जाता है वो छः चरण माने गए हैं उसके। जो पहला चरण है जब हमारा देश आज़ाद होता है 1947 से फिफ्टी टू तक रहता है, तो उस समय जो न्याय पंचायत की संख्या थी वो आठ हज़ार चार सौ बानबे थी, आठ हज़ार चार सौ बानबे, eight thousand four hundred ninety two न्याय पंचायत थी। और अगर उस समय जो पंचायत थी पैंतीस हज़ार पंचायतों ने कार्य करना प्रारंभ कर दिया था। न्याय पंचायत कितनी? आठ हज़ार चार सौ बानबे और पैंतीस हज़ार पंचायतों ने कार्य करना उस समय प्रारंभ कर दिया था। जो द्वितीय चरण आता है वो नाइनटीन फिफ्टी भाई फिफ्टी टू तक तो प्रथम ही चरण रहा, फिर नाइनटीन फिफ्टी थ्री से सिक्सटी तक जो रहता है वो आपका द्वितीय चरण रहता है। तो इसमें जो न्याय पंचायत की बात करें तो कितनी थी? Eight thousand five hundred eighty five थी, आठ हज़ार पाँच सौ पचासी न्याय पंचायतें थीं। उसके बाद जो तृतीय चरण आता है वो इकसठ उन्नीस सौ इकसठ से इकहत्तर तक रहता है। इसमें जो न्याय पंचायत की बात करें तो आठ हज़ार पाँच सौ चौरानबे न्याय पंचायत थी और लगभग बहत्तर हज़ार दो सौ तैंतीस पंचायतों ने कार्य करना प्रारंभ कर दिया था। चौथा चरण की बात करें तो उन्नीस सौ बहत्तर से बयासी जो रहता है वो चौथा चरण रहता है। आठ हज़ार सात सौ बानबे न्याय पंचायत और बहत्तर हज़ार आठ सौ चौंतीस लगभग पंचायतों ने कार्य करना प्रारंभ कर दिया था। और उन्नीस सौ बहत्तर और तिहत्तर के बीच ही जो चुनाव कराए जाते हैं, ओके, आम चुनाव कराए जाते हैं इस समय भी उन्नीस सौ बहत्तर तिहत्तर में। तो ये आपको ध्यान रखना है, ओके। तो ये तृतीय आम चुनाव उन्नीस सौ इकसठ बासठ में हुए थे, उसका जो चौथा वाला हुआ था वो बहत्तर और तिहत्तर में हुआ था। फिर उसके बाद उन्नीस सौ तिरासी से तिरानबे में जो होता है वो पांचवा चरण आता है, आठ हज़ार आठ सौ चौदह इसमें न्याय पंचायत होती हैं। और मार्च उन्नीस सौ बयासी से जुलाई उन्नीस सौ बयासी के मध्य में चुनाव होते हैं, ओके। फिर उसका छठा चरण जो हमारा संवैधानिक सुधार से ही रिलेटेड है, तो उन्नीस सौ तिरानवे में संवैधानिक जो उपबंध शुरू हो जाते हैं तो यही छठा चरण होता है, ओके। तो आपको पता होना चाहिए। उन्नीस सौ सैंतालीस से बावन, फिर उन्नीस सौ तिरपन से साठ, फिर उन्नीस सौ इकसठ से इकहत्तर, उन्नीस सौ बहत्तर से बयासी, फिर उन्नीस सौ तिरासी से तिरानबे, उन्नीस सौ तिरानबे से संवैधानिक बंद शुरू हो जाते हैं, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंचायतों किस आम चुनाव में मतदाताओं की जो आयु वह इक्कीस वर्ष से घटाकर अट्ठारह वर्ष कर दी जाती है? तो वो आम चुनाव थे पांचवें आम चुनाव। और पांचवा जो चरण मैंने बताया वो नाइनटीन एटी थ्री से ninety three, nineteen eighty three से ninety three, nineteen ninety three तक था, उन्नीस सौ तिरासी से उन्नीस सौ तिरानबे तक था, ओके। इसमें कितनी ग्राम वो न्याय पंचायत बताई? आठ हज़ार आठ सौ चौदह न्याय पंचायत थी।
तो इसमें क्या है कि जो चुनाव हुआ था तो चुनाव पांचवा चुनाव कब हुआ था? मार्च उन्नीस सौ बयासी से जुलाई उन्नीस सौ बयासी के मध्य हुआ। तो इसमें मतदाताओं की आयु इक्कीस वर्ष से घटा के अठारह वर्ष कर दी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन में पंचायतों को छठवां समान निर्वाचन किस वर्ष आयोजित किया गया? तो पंचायतों को जो छठवां समान निर्वाचन है वो 1988 में आयोजित किया जाता है। पाँच पंचायतों का छठवां समान निर्वाचन 1988 में आयोजित किया जाता है। वर्ष नाइनटीन नाइनटीन एटी एट में ही, उन्नीस सौ अट्ठासी में ही पंचायती राज अधिनियम में संशोधन के माध्यम से पंचायतों में महिलाओं के लिए 30 परसेंट आरक्षण की व्यवस्था की गई और 1988 में ही पंचायतों में अनुसूचित जाति के महिलाओं के लिए कम से कम एक महिला को प्रतिनिधित्व प्रदान किया गया। तो पंचायतों का छठवां समान निर्वाचन किस वर्ष हुआ? 1988 में। ये आपको ध्यान रखना है। ओके 1988 उस समय कौन सा चरण चल रहा था? पांचवा चरण चल रहा था विकास का। तो इसी समय 30 परसेंट आरक्षण की व्यवस्था की गई थी और 1988 में ही पंचायतों में अनुसूचित जाति की महिलाओं के लिए कम से कम एक महिला का प्रतिनिधित्व प्रदान किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम की शुरुआत कब की गई थी? तो ये 15 अगस्त 1995 में। राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम, इसका शॉर्ट फॉर्म भी ध्यान रखिएगा N S S N S A P. ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा संचालित एक कल्याणकारी कार्यक्रम है। ये कार्यक्रम ग्रामीण क्षेत्रों के साथ साथ शहरी क्षेत्रों में भी लागू किया जा रहा है। प्रधानमंत्री ने 28 जुलाई 1995 को राष्ट्र के नाम अपने प्रसार में घोषणा की थी। उस समय घोषणा करी थी 28 जुलाई को उन्नीस सौ पंचानबे को भी 15 अगस्त उन्नीस सौ पंचानबे से प्रभावी हो जाता है। भारत सरकार ने सिद्धांतों की पूर्ति के लिए 15 अगस्त 1995 से केंद्र प्रायोजित योजना के रूप में एनएसएपी का शुभारंभ किया। राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम में तब राष्ट्रीय पेंशन, जो वृद्धावस्था पेंशन योजना थी, राष्ट्रीय परिवार लाभ योजना और राष्ट्रीय मातृत्व लाभ योजना शामिल थे। ये कार्यक्रम वृद्धों जो मुख्य कमाने वाले मृत्यु के स्थिति में बीपीएल परिवार तथा मातृत्व की सामाजिक सहायता लाभ प्रदान करते हैं। तो आपको बस इतना ध्यान रखना, राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम की शुरुआत कब की गई थी? पंद्रह अगस्त नाइनटीन नाइन्टी फाइव को की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंचायतों के करारोपण की शक्ति का उल्लेख संविधान के किस अनुच्छेद में मिलता है? तो दो सौ तैंतालीस एच में, आर्टिकल टू फोर्टी थ्री के एच में, या हिंदी में बोले तो जा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में ग्रामीण विकास विभाग की स्थापना कब की गई थी? तो भारत में ग्रामीण विकास विभाग की स्थापना 1974 में की जाती है। तो 1 अक्टूबर 1974 को ग्रामीण विकास विभाग की स्थापना की जाती है। उस समय ये खाद्य और कृषि मंत्रालय का हिस्सा था, खाद्य और कृषि मंत्रालय का हिस्सा था। 1979 में इसका अपना मंत्रालय बना, जिसे ग्रामीण पुनर्निर्माण मंत्रालय कहा गया। फिर 1982 में मंत्रालय का नाम बदला गया, ग्रामीण विकास मंत्रालय कर दिया गया। 1985 में कृषि और ग्रामीण विकास मंत्रालय के तहत विभाग बना दिया गया और 1985 में मतलब जनवरी में ये बनाया गया, फिर सितंबर 1985 में इसका नाम बदल के कृषि मंत्रालय कर दिया गया।
फिर 1991 में विभाग को फिर से ग्रामीण विकास मंत्रालय के रूप में अपग्रेड किया गया और 1999 उन्नीस सौ निन्यानवे में ग्रामीण क्षेत्र और रोज़गार मंत्रालय का नाम बदल ग्रामीण विकास मंत्रालय कर दिया जाता है। तो फ़िलहाल क्वेश्चन में क्या पूछा गया था? ग्रामीण विकास विभाग की स्थापना कब हुई थी? एक एक अक्टूबर 1974 को हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, कैबिनेट ने वित्त वर्ष 2024-25 से 2028-29 तक का जो प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना फोर्थ है के कार्यान्वयन को मंजूरी दी, तो ये कुल परिव्यय इसका कितना था? योजना का कुल परिव्यय कितना था, ये क्वेश्चन पूछ रहा है। ठीक है, ये लेटेस्ट ही क्वेश्चन है आपका। तो योजना का कुल परिव्यय जो है सत्तर हजार एक सौ पच्चीस करोड़ रुपए का होगा। नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने ग्रामीण विकास विभाग के वित्त वर्ष दो चौबीस पच्चीस से दो हज़ार अट्ठाईस उनतीस तक में प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना जो है वो कार्यान्वयन के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। इस योजना के तहत पच्चीस हजार जो असंबद्ध बस्तियाँ के नए संपर्क मार्ग प्रदान करने के लिए बासठ हजार पाँच सौ किलोमीटर सड़क के निर्माण और नए संपर्क मार्गों व पुलों के निर्माण उन्नयन के लिए वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी। इस योजना का कुल परिव्यय सत्तर हजार एक सौ पच्चीस करोड़ रुपए है। तो ये ध्यान रखना है, परिव्यय कितना है, डेटा पूछ सकता है। इस योजना के तहत जनगणना 2011 के अनुसार जो मैदानी क्षेत्रों में 500 प्लस आबादी वाले, क्योंकि पूछा जाता है, तो जहाँ ग्रामीण क्षेत्र में जो मैदानी क्षेत्र वहाँ से 500 प्लस आबादी वाले, पूर्वोत्तर पहाड़ी राज्यों में 250 से जो अधिक आबादी वाले और विशेष श्रेणी के क्षेत्रों अनुसूचित जाति या जो रेगिस्तान क्षेत्र उसमें हो गए वगैरह में 100 प्रभावित जिले हो गए, 100 से अधिक आबादी वाले पच्चीस हजार असंबद्ध बस्तियों को कवर किया जाएगा। केंद्र सरकार ने ग्रामीण क्षेत्रों के पास असंबद्ध बस्तियों को हर मौसम में सड़क संपर्क प्रदान करने के लिए 25 दिसंबर 2000 को प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना की शुरुआत करी थी। वित्त वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस की बात करी जाए तो इसमें जो बजटीय आवंटन रखा गया था उन्नीस हज़ार करोड़ रुपए का था। ठीक है, दो हज़ार तेईस चौबीस की बात कर रहा है तो कितना उन्नीस हज़ार करोड़ रुपए का था। अभी जो ये ड्यूरेशन है वित्त वर्ष का वो पूरा इतने में तो सत्तर हज़ार एक सौ पच्चीस करोड़ रुपए का रखा गया है और उससे पहले बाईस तेईस की बात करें तो लगभग उन्नीस हज़ार करोड़ का ही था। ओके, तो ये आपके आज के दस क्वेश्चन रहे, कैसे लगे आप बताइए। चलिए इतना ही रखते हैं, थैंक यू.